Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को न्यू डिज़ाइन का Thalposh बताने वाली हूँ और ये बहुत प्यारा डिज़ाइन है, बनाने में उतना ही आसान है और ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए बता दिए कैसे बनेगा। और इसको हमने तीन कलर में देखो बनाया है। अभी ये वाला कलर हमें लास्ट में लगाना है। यहाँ ये जैसे मैंने बता ये बनाया हुआ है पत्ती पत्ती, तो ऐसे मैंने लास्ट में यहाँ बनाना है। तो इसको हम थ्री लेयर में बनाएंगे और आप लोगों को छोटा सा सैंपल बता रही हूँ ये कैसे बनेगा। अभी देखो यहाँ मैंने एक गांठ लगा लिया है। तो पहले हम इसमें चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः चेन बनाने के बाद अब इसको हमें ऐसे रिंग जैसा बना लेना है। और फिर इसके बाद हम चेन बनाएंगे। देखो एक दो तीन, और ये तीन चेन बनाए तो इसमें हम एक चेन और बनाएंगे। फिर इसके बाद डबल क्रोशिया लेंगे, फिर ये दो हो गया। देखो इसको हमने चार चेन बनाया इसलिए ना कि तीन चेन हमारा एक फंदा हो जाएगा और एक हमें बढ़ाना जो है। देखो एक चेन बढ़ाया, फिर एक लेंगे हम डबल क्रोशिया, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर एक डबल क्रोशिया लेंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर एक डबल क्रोशिया लेंगे, एक चेन फिर बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया के बाद एक चेन बनाना है। देखो एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन बनाएंगे। तो चेन को ज़्यादा ढीला भी नहीं रखना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं लेना। फिर एक चेन, एक डबल क्रोशिया एक चेन करके हमें ऐसे बारह डबल क्रोशिया तैयार करना है। अब ये देखो पहले हम इसको गिनती कर लेते हैं कितना हुआ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक हमें और बनाना है। अभी हमारा बारह हो गया। इसके बाद हमें एक चेन लेकर के इसको ज्वाइंट करना है। तो यहाँ हम इसको ज्वाइंट कर देंगे। देखो अब इसके ऊपर फिर हमें उसी तरीके से लेना है। फिर से चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन लेने के बाद वापस हम उसी जगह एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। अब ये दो हो गया, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये दूसरा वाला है ना, ये देखो थोड़ा सा दिख रहा है होल, तो यहाँ से बनाएंगे हम। जो डबल क्रोशिया हमने बनाया उसी फंदे के ऊपर ही बनाना है।
एक और बनाएंगे, ये दो हो गया। फिर इसके बाद एक चेन बनाएंगे, फिर अब दूसरे वाले में ऐसे बनाएंगे। तो ये दूसरा राउंड है, ऐसे हमें पूरा राउंड तैयार करना है। फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये इसके ऊपर बनाएंगे। अब हमें डबल डबल लेना है, ठीक है। एक चेन बनाएंगे, देखो एक चेन बनाने के बाद तो हमें अभी पहले में हम सिंगल सिंगल लिए थे डबल क्रोशिया, अभी दूसरे राउंड में हमें डबल लेना है। एक फंदे के ऊपर ये देखो ना, एक डबल क्रोशिया है, उसके ऊपर जो होल दिख रहा है उसी में हमें दो दो बार लेना है और बीच में हमें एक एक चैन बनाना है। तो ऐसे ये दूसरा राउंड हम ऐसे तैयार करेंगे। तैयार करके फिर आगे बताती हूँ। ये देखो अब दूसरा राउंड पूरा हो गया। अब इसको हमें यहाँ ज्वाइंट करना है, इसको स्लिप करके ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे और फिर से हम चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन। एक फंदा ये हो गया। वापस उसी जगह से हम फिर से बनाएंगे एक फंदे। अभी दो हो गया। अब इसके बाद हमें तीसरा बनाना है, देखो इस वाले में। अब ये तीन फंदा हो गया। फिर इसके बाद हम चेन बनाएंगे। तो अब हम दो चेन बनाएंगे, एक और दो। फिर इसके बाद देखो इस वाले में बनाएंगे। तो अब हमें डबल क्रोशिया लेना है। ये तीसरे राउंड में डबल, देखो फर्स्ट में एक था, फिर हमने डबल किया। अब यहाँ तीन फंदे बनाना है, डबल क्रोशिया करके तीन तीन बनाएंगे। फर्स्ट वाले में हम दो बनाएंगे, उसके बगल में हम एक बनाएंगे। तो जब भी राउंड हमारा आएगा तो फर्स्ट में ही दो बनाना है हमें, हर राउंड में फर्स्ट में दो बनाना है। अब ये देखो तीन हो गया। फिर इसके बाद चेन बनाएंगे, फिर यहाँ बनाएंगे दो फंदे, दो डबल क्रोशिया यहाँ हो गया। और उसके बगल वाले में एक बनाएंगे, फिर दो चेन बनाएंगे। और चेन को ज़्यादा टाइट नहीं बनाना और ज़्यादा ढीला भी नहीं बनाना हो कि बड़ा हो जाएगा। फिर उसके बगल में एक बनाएंगे। तो इसी तरीके से हर राउंड में एक एक फंदे हमारे बढ़ते जाएंगे। और चेन हमने दो दो इसलिए रखा ना कि बीच में जैसे गहराई आ जाती है ना कटोरी जैसा, ऐसे नहीं आना चाहिए। और ये देखो दो चेन हो गया। फिर यहाँ बनाएंगे दो डबल क्रोशिया। तो हर राउंड में एक एक फंदा ऐसे बढ़ता जाएगा और हमें ऐसे ही बनाना है। और एक बनाएंगे, फिर यहाँ दो चेन बनाएंगे, फिर यहाँ दो बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया।
फिर इसके बाद एक बनाएंगे। तो इसी तरीके से हमारा ये थर्ड वाला राउंड जाएगा पूरा। देखो तो ये जो हमने बारह बनाया हुआ है ना, तो बारह ही हमारा आना चाहिए। एक दो तीन चार पाँच छः, इसी के ऊपर हमें बढ़ाना है। अब ये पूरा राउंड कंप्लीट करके फिर मैं आगे बताती हूँ। अब ये देखो तीसरा राउंड पूरा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ इसको हमें इसे ज्वाइन कर देना है ऐसे स्लिप करके, और फिर हम चैन बनाएंगे एक दो तीन, वापस उसी जगह फिर हम दो फंदा बनाएंगे। तो देखो जब हमारा राउंड कंप्लीट हो जाएगा ना, तो जहाँ हम ज्वाइन करेंगे वहीं से हम स्टार्ट कर देंगे और डबल क्रोशिया डबल फंदा बनाना है। देखो एक बनाया हमने चैन लेकर के तो एक फंदा हो गया, फिर से वापस लिया दो हो गया डबल क्रोशिया करके। तो आप जितना राउंड लोगे ना यहीं से हमें बढ़ाना है। देखो फंदा इसके बाद वाला सिंगल सिंगल लेना है और ये फर्स्ट में डबल करना है आपको। फिर देखो अब इसमें लेंगे हम, इस वाले में लेंगे, तीन है ना नीचे ऐसे, और फिर इसमें लेंगे। अब ये चार हो गया। तो आप जितना राउंड जाओगे ये चीज़ बढ़ता जाएगा आपका फंदा। फिर यहाँ दो चेन लेंगे हम, फिर से देखो अब इस वाले में बनाएंगे, इसमें देखो तो इसमें हम दो बनाएंगे, एक हो गया और ये दो हो गया। फिर उसके बगल वाले में बनाएंगे, ये तीन हो गया। फिर उसके बगल वाले में बनाएंगे तो ये चार हो गया। इसी तरीके से हमें पूरे राउंड को घुमाना है। तो ऐसे देखो अब ये तीन राउंड पूरा हो गया, ये चौथा हम बना रहे हैं। दो राउंड और बना के फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कैसे बनाना है। अब देखो हमने इसको तैयार किया है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः राउंड तैयार किया। हर राउंड में एक फंदा हमारा बढ़ा हुआ है और जाली हमारी साथ साथ बनती जाएगी। और इसके ऊपर हमें ये फ्लावर जो हमने बनाया हुआ है पत्ती पत्ती, वो कैसे बनाना है मैं आपको बताऊंगी। और आप इसको जितना बड़ा बना सकते हो बना, और इसमें दो कलर लगाओ या तीन कलर लगाओ। जैसे मैंने यहाँ देखो बीच में बनाया हुआ है, तो ये हमने देखो ग्यारह राउंड पूरा इसमें लिया है, तो इतना बड़ा हुआ है। आप इससे बड़ा भी बना सकते हो। अब इसके बाद मैं आपको ये वाला बनाना बताऊंगी कैसे बनेगा। और पूरा बनाने से ना बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, इसीलिए मैं छोटा सा बता रही हूँ। अब देखो यहाँ कैसे बनाना है। ऐसे चैन लेना है, एक दो तीन हो गया, फिर ये चार, चार चैन लेने के बाद अब देखो एक दो तीन छोड़ के और यहाँ हम इसको ज्वाइंट कर देंगे ऐसे। फिर एक दो तीन चार, अब ये बीच में जाली आ गई, तो अब यहाँ हम इसको ज्वाइंट कर देंगे ऐसे।
फिर से एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन छोड़ के फिर यहाँ चौथे वाले में लेंगे। तीन फंदा बीच में छोड़ देना है, फिर चौथे में लेना है इसको, फिर एक दो तीन करके। तो ऐसे हम पूरा राउंड ही तैयार कर देंगे। और तैयार करने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ इसी तरीके से हमें पूरा राउंड लेना है। देखो पूरा राउंड तैयार हो गया। अब यहाँ कैसे बनाना है, अब पहले हम यहाँ एक चेन बना लेंगे, फिर ये दो दो चेन बनाने के बाद ये देखो जो हमने बनाया हुआ है ना छोटा छोटा बॉक्स, इसी में हमने बनाना है पांच बनाएंगे डबल क्रोशिया, एक, फिर से दो, फिर ये तीन, फिर से चार, फिर पाँच। ये पांच डबल क्रोशिया हो गया। अब इसके बाद देखो हमें चार चेन बनाना है, एक दो तीन चार। चार चेन बनाने के बाद इसको हमें ऐसे घुमा लेना है वापस, और यहाँ से इसको हमें जॉइंट करना है। एम जॉइंट कर देंगे इसको और स्लिप करेंगे ऐसे। फिर से चेन बनाएंगे, एक दो तीन। अब इसको घुमाना है ऐसे, घुमाने के बाद सीधा साइड आ गया। अब यहाँ से देखो फिर से बनाएंगे एक, फिर इसमें बनाएंगे दो, फिर ये तीन। तो तीन डबल क्रोशिया हमें बनाना है। और फर्स्ट वाला हमने चेन बनाया, तीन चेन बनाने के बाद तीन डबल क्रोशिया, और फिर तीन चेन बनाएंगे और इसको हमें यहाँ ज्वाइंट करना है। तो इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे। जब हम चेन बनाएंगे ना तो इसको स्लिप करना है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे खींच लेंगे इधर, फिर से तीन चेन बनाएंगे, दो तीन, फिर वही तीन फंदा बनाएंगे हम डबल क्रोशिया करके, एक दो तीन। अब यहाँ तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, फिर यहाँ इसको ऐसे स्लिप करके जॉइंट कर देंगे और फिर से वैसे ही बनाएंगे, एक दो तीन। अब इसको थोड़ा सा इसे इसको खींच देना तो यहाँ जगह बन जाएगा। फिर तीन फंदे बनाएंगे हम डबल क्रोशिया करके, बीच में डबल क्रोशिया तीन तीन रखना है और दोनों साइड में तीन तीन चेन से हमें बनाना है फंदे को, तो पांच फंदा हमारा बन जाएगा। अब देखो तीन चेन बनाएंगे। अब इसको यहाँ ज्वाइन कर देंगे इस वाले में। अब इसे भी ऐसे स्लिप करना है ऐसे, फिर से तीन चेन बनाएंगे, अब इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करना है। ये जो हमने नीचे पांच फंदे बनाया हुआ है ना, वहाँ ज्वाइंट करना है। फिर इसके बाद चेन बनाएंगे, एक दो तीन। अब ये जो बीच वाला है ना, इसमें हम बनाएंगे इसको ऐसे ज्वाइंट करेंगे बस। फिर बनाएंगे तीन चेन, एक दो तीन। अब ये दूसरा वाला लिया ना, फिर से हमें इसमें बनाना है। तो देखो बीच वाला हम एक छोड़ेंगे, इसमें हमें सिंगल ऐसे ज्वाइंट करना है। तीन तीन चेन बना के तीन चेन बनाएंगे, ज्वाइंट करेंगे, फिर तीन चेन बनाएंगे। तो ये देखो तीन पत्ती हमारी बन के रेडी हो गई ना। सेम उसी तरीके से यहाँ भी हमें फिर बनाना है, बीच बीच में एक हमें छोड़ना है और दूसरे वाले में हमें ऐसे बनाना है। तो इसमें भी हम पांच फंदे ऐसे बनाएंगे। एक बार और बता देती हूँ, ऐसे हमें पूरा राउंड तैयार करना है। देखो पांच फंदा हो गया ना। अब यहाँ फिर से तीन फंदे बनाएंगे, चेन बनाएंगे, फिर एक चार, ये चार हो गया। वापस ऐसे हम इसको घुमा देंगे। देखो पहले घुमाना है, ठीक है। घुमाने के बाद यहाँ ज्वाइंट करना है इसको, और इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे और फिर ऐसे घुमा देंगे। तो ये जो हमारी पत्ती बन रही है ना, देखो ये एक साथ पत्ती बन रही है और ये इसी में हमारी तीनों पत्ती बनेगी। तो ऐसे हम पूरे राउंड तैयार करेंगे इसको। अगर आपको सिंगल लेयर बनाना है तो सेम इसी तरीके से बनेगा। अगर टू बनाते हो या थ्री बनाते हो, आपको जैसा पसंद हो। तो ये पूरा राउंड हम कंप्लीट करके फिर मैं आगे आपको बताती हूँ पीछे से कैसे बनाना है टू लेयर अगर बनाना चाहते हैं तो। अब इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करना है, ऐसे ज्वाइंट कर देंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे, फिर तीन फंदे बनाएंगे। ये देखने में लग रहा है कैसे बनेगा, लेकिन बनाने में बहुत ही आसान है। फिर से तीन चेन बनाएंगे, फिर इसको हम यहाँ ज्वाइंट कर देंगे। देखो ऐसे स्लिप करके ज्वाइंट करना है। फिर तीन चेन बनाएंगे। तो ऐसे बनाने से ना ये पत्ती की शेप बहुत अच्छी बन रही है। बीच में तीन डबल क्रोशिया करना है। फिर से तीन चेन बनाएंगे। अब देखो इसको यहाँ ज्वाइंट करेंगे, लास्ट वाला हमें यहाँ ज्वाइंट करना है। फिर चेन बनाएंगे। तो ये पांच फंदा जो हमने बनाया हो ना, उसको यहाँ ज्वाइंट करना है। अब यहाँ भी हमें स्लिप करना है।
अब इसके बाद ध्यान देना, देखो तो पत्ती हमारी इसी तरीके से बनती जाएगी। और बीच में जो हमने बोला ना एक एक छोड़ना है, तो एक में देखो इसमें अब हमें ज्वाइंट क्लिक करना है तीन चेन बना के, फिर तीन चेन बनाएंगे तो इसमें हम डिजाइन बनाएंगे। तो इसी तरीके से हमारी डिज़ाइन बनती जाएगी। हमें ऐसे पूरे राउंड में बनाना है, पूरे राउंड में बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा। बना के फिर मैं आगे आपको बताती हूँ। अभी देखो पूरा राउंड तैयार हो गया। अब जब आपको दूसरा राउंड बनाना होगा तो इसके पीछे देखो कैसे बनाना होगा। पहले आपको चेन चेन करके चेन लेकर के पूरा राउंड आपको घुमाना पड़ेगा। और ये जो फ्लावर है ना इसके पीछे आपको तीन लेना पड़ेगा और यहाँ आपको पाँच चेन लेना पड़ेगा। ऐसे देखो आप पीछे से, अब यहाँ से बनाएंगे हम ना, इसको ऐसे घुमा लेना क्योंकि उल्टा पड़ेगा ना, तो इसको आप लोग घुमा लेना। अब ये बीच में आपको बनाना है तो यहाँ पाँच चेन बनाना। अब फिर यहाँ आपको ज्वाइंट करना, देखो यहाँ ज्वाइंट करना, इसको ऐसे लेना और इसको यहाँ ज्वाइंट कर देना ऐसे। ऐसे लेकर के फिर यहाँ तीन चैन बनाना, एक दो और ये तीन, तो इसको यहाँ ज्वाइंट करना, देखो यहाँ से फिर ज्वाइंट करके और फिर यहाँ बीच में आपको बनाना है तो पांच चेन बनाना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया। फिर इसको यहाँ ज्वाइंट करना है, ऐसे ऐसे बीच बीच में ज्वाइंट करते जाना है, फिर बीच में तीन चेन बनाना है। अब इसको यहाँ ज्वाइंट कर देना। तो देखो इसी तरीके से हमें पूरे राउंड में चेन ले जाना है। ये फ्लावर के पीछे हम जब बनाएंगे तो यहाँ तीन चेन लेंगे और यहाँ बीच में बनाएंगे तो यहाँ पांच चेन लेने हैं। ऐसे पूरे राउंड लेना है। तो इसमें दूसरा लेयर आपका बनेगा। तो इसी जगह आपको पांच फंदे, जैसे हमने यहाँ पांच फंदे बनाया हुआ है ना, देखो ये पांच फंदा हमने बना करके फिर से यहाँ बनाया, तो सेम उसी तरीके से यहाँ बनाना है आपको। इसमें आप पांच फंदे पहले ऐसे बनाओगे, बनाने के बाद फिर ये पत्ती आपकी बनेगी दूसरे लेयर में, ठीक है। तो ऐसे हमारी डिज़ाइन बन के रेडी है, हमने बना के रखा हुआ है। पूरा बनाने के बाद Thalposh Design इसी तरीके से आएगा। हमने टू लेयर किया, इसमें हमें एक लेयर और बनाना है, पिंक कलर से यहाँ बनाएंगे। तो एक राउंड में हमारा चैन बनेगा और चैन से जब हम बना लेंगे तो फिर दूसरे राउंड में ये फ्लावर बन जाएगा। तो इसी तरीके से बन के रेडी है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।